हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू माई चैनल फोटोग्राफी एन टेक दोस्तों आज मैं बताने जा रहा हूं कि आप फोन पे का जो भी वैलेट बैलेंस है जो कि आप रेफर एन अर्न करके जो आपको मिला है तो उसे आप कैसे अमेजन पे बैलेंस पे भेज सकते हैं जैसे कि आप आपको पता होगा फोन पे वैलेट बैलेंस से अच्छा जो है वह अमेजन पे बैलेंस है जिसमें हम वहां पे रिचार्ज और सौपिंग दोनों कर सकते हैं तो बहतर यह है कि फोन पे फोन पे अकाउंट से रहने से अच्छा है कि अमेजन पे बैलेंस पे भेज दे और अमे वेबसाइट पर जो की है www.jingoy.com आप सिंप्ली क्रोम में जाके लिख देंगे ये तो ओपन हो जाएगा ठीक है मैं डिस्क्रिप्शन लिस्ट में लिंक दे दूंगा आप वहां से भी जा सकते हैं jingoy.com जैसे आप यहां पर आते हैं और ऐसा हों यह वेबसाऀट तो आपको यहां पर धृद्वेव नजेरााइंगे थ्री लाइन के एक थेरि लएन पर आप क्लिक करेंगे जैसे फिर्टॉ आपको यहां Google से भी register कर सकते हैं तो मैं just simply Google से register कर लेता हूँ और आगे बढ़ता हूँ जैसे ही आप register कर लेते हैं तो आपको फिर से वही interface open हो जाएगा एप का और आपको यहाँ पे search में लिखना है Amazon Gift Card Amazon Gift Card जैसे ही आप लिखते हैं और search करते हैं तो आपको मिलता है Amazon Gift Card यहाँ पे तो simply आपको Amazon Gift Card पे click करना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि different different amount का gift card है आपको जो चाहे add कर सकते हैं यानि कि 250 का भी है 500 का भी है 100 का भी है तो जितना आपको balance भीजना है phone पे से Amazon Pay balance को उतना का आप add कर सकते हैं तो चलिए मैं 100 रुपे add करके आपको देखा देता हूँ यहाँ simply add पे click करेंगे तो यहाँ पे wait लिख रहा है और यहाँ पे बोला जा रहा है go to card यहाँ पे हम कार्ट में जाते हैं जैसे हम कार्ट में जाते हैं तो आपको यहाँ पे नजर आएगा continue का सबसे नीचे आप देख सकते हैं continue का ओफ सना रहा है Continue पे click कर देते हैं और फिर से आपको यहां पे दिए जा रहा है प्रोसीद टू पे रूपीस 100 तो रूपीस आप कहां से पे करेंगे इसके लिए प्रोसीट किया जाएगा जैसे आप proceed to pay करेंगे तो आपको यहां पे different different website आएंगे जैसे free child mobi quick तो हमको जो pay करना है वो phone pay से करना है तो phone pay यहां पे आप click करेंगे phone pay click करने के बाद यहां पे आप proceed to payment पे click कर देंगे जैसे आप proceed to pay पे click करेंगे तो आपको यहां पे ले के आएगा phone pay का main account जो भी valid balance है वहां पे आप सोग हो रहा है देख सकते हैं 131 रूपीज तो मैं यहां पे pay पे click कर दूँगा जैसे आप यहां पे pay पे click करेंगे तो देख सकते हैं कि successfully pay हो चुगा है ओके आपको इसका message भी मिल गया उसके बाद जाना है आपको mail में जो कि आपने phone pay पे जो register किया है mail उसी mail पे आपको एक message आएगा mail आएगा जो कि आपको यह gift card का code होगा आप इसको simply tap करके copy कर लेंगे कोपी करने के बाद आप जाएंगे Amazon पर जैसे कि मैं जाता हूँ Amazon पर ओके Amazon पर जाएंगे और Amazon पर जाने के बाद यहां पर आप जाएंगे Amazon Pay Pay Amazon Pay balance पर ओके और यहां पर एड़ gift card पर क्लिक करेंगे जैसे यह पर गिफ्ट कार्ड पर क्लिक करते हैं तो इंटर यहां पर कोड मांगा जा रहा है जैसे आप वहां पर copy किये हुए थे जो mail पर आया था उसको यहां पर paste करतेंगे और एड़ नाव पर क्लिक करतेंगे तो देख सकते हैं एड़ नाव पर जैसे क्लिक करते हैं तो 182 रूपीज हो चुका है मेरा पहले से कुछ रूपया था 82 रूपीज और यह 100 रूपया एड़ हो चुका है तो इस तरह से आप जो है फोन पे का जो भी वैलेट बैलेंस है आप अमेजन पे बैलेंस पे सेंड कर सकते हैं अगर देखा जाए तो अमेजन पे बैलेंस का जो भी बैलेंस होगा वो काफी वो काफी यूसपुल होगा as compared to phone पे यहां पे आप different recharge कर सकते हैं और shopping भी कर सकते हैं उस पे आपको offer cashback भी मिल जाएगा तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो please like करें, share करें और channel अभी तक subscribe नहीं किया है तो channel subscribe कर ले Thank you for watching this video